हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सौरभ और आप सभी का Techy Sourav यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको आपके Android फ़ोन की एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जो ट्रिक आप सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी ही आएगी। और दोस्तों अगर आपके फ़ोन को कोई और भी देख लेता है तो वो तो बिल्कुल ही चौंक जाएगा और आपसे हाथ जोड़कर पैर पकड़ पर पूछने लगेगा कि भाई ये ट्रिक मुझे भी बता दो, मैं भी अपने फ़ोन में ये ट्रिक को करूंगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इस NavBar में अपना फ़ोटो या फिर अपनी गर्लफ्रेंड का फ़ोटो कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो बैक बटन है या फिर होम बटन है या फिर रिसेंट बटन है, यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो को सेट करके रखा है जो कि हमारे फ़ोन की लुक को काफ़ी अच्छा देता है, हमारा फ़ोन और भी ज़्यादा कमाल का दिखता है। तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में इस तरह से अपना फ़ोटो या फिर किसी का भी फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह से आपको यहां पर अपना फ़ोटो लगाना है। तो दोस्तों अगर आप भी इस ट्रिक को अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर देना होगा और लाइक करने के बाद इस लाल वाले बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इस घंटी को दबाकर यहाँ से ऑल कर देना होगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे जाकर एक कमेंट भी कर देना है, जैसे कि यहाँ पर आपको लिख देना है फ़ोटो सेट, ठीक है। यहाँ पर आपको इस तरह से फ़ोटो सेट लिख के इस कमेंट को भेज देना होगा, ठीक है। इतना काम आपको जरूर से कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जिस एप्लीकेशन का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका नाम है कस्टम NavBar. तो इस एप्लीकेशन को आपको कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। तो सबसे पहले इसका सेटिंग के बारे में हम समझ लेते हैं कि किस तरह से यहाँ पर अपना फोटो लगा सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा कि इस एप्लीकेशन के अंदर आप यहाँ पर अपना फ़ोटो कैसे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर एक सॉलिड कलर का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप जो है बहुत सारे कस्टमाइज कर सकते हैं, इमोजी वगैरह लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इमोजी यहाँ पर लग चुका है और बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि यहाँ पर इमेज को कैसे लगाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक इमेज का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको इसे क्या करना है, इसे आपको ऑन कर देना है और ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्ले वाले बटन पर के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पर इस एप्लीकेशन में बहुत सारे फोटोज़ है जो कि भी जिसको भी आप लगा सकते हैं। और अगर आप अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो इसके बाद यहाँ पर आपको एक गैलरी का ऑप्शन मिलता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जिस फोटो को आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं। तो इस फोटो को सिलेक्ट मैंने यहाँ पर कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको उस फोटो को क्रॉप करना है, जितना पार्ट आप रखना चाहते हैं वो क्रॉप करना है। और क्रॉप करने के बाद यहाँ पर आपको एक राइट का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप इसे राइट कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं मेरा वो फोटो यहाँ पर लग चुका है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगता है। कोई आपको फ़ोन के देख लेगा तो वो तो बिल्कुल ही चौंक जाएगा और आपसे पूछने लगेगा कि तुमने ये कैसे किया है। तो दोस्तों इस तरह से आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने NavBar में अपना फ़ोटो लगा सकते हैं।
दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कैसे करना है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप जो ये वीडियो देख रहे हैं तो इसके टाइटल के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर का लिंक मिल जाएगा। तो इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को जो है अपने फ़ोन में डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसी किसी नई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।